देशपर में इन दिनों कड़ाके की ठंड पड़ रही है ठंड के प्रकोप से बचने के लिए कुछ लोग आग से तप रहे हैं तो कुछ नहाने से कत्रा रहे हैं सर्दियों में रुजाना ना नहाने वाले लोगों को दूसरों से काफी भला बुरा भी सुनना पड़ता है को कोई भी ना नहाने पर ताने नहीं सुना पाएगा हाल ही में हुई रिसर्ट से पता चला है कि सर्दियों में रुजाना नहाना सेहत के लिए नुकसान दायक हो सकता है सर्दियों में रोजाना ना नहाने वाले लोगों के लिए यह ख़वर किसी खुशखबरी से कम नहीं जानिये सर्दियों में रोजाना नहाने को डेकर क्या-क्या बाते सामने आई हैं बोस्टन, अमेरिका के डर्मेटोलोजिस्ट डॉक्टर रुनेला के अनुसार सर्दियों में रोजाना नहाने की कोई जरुरत नहीं होती उन्होंने कहा तो अच्छा में खुद को साफ करने की क्षमता होती है अगर आपको पसीना नहीं आता और आप धूल मिट्टी में नहीं जाते तो आपको सर्दियों में रोजाना नहाने की कोई जरुरत नहीं है शोद में सामने आया है कि सर्दियों में रोजाना गर्म पानी से नहाने से स्किन ड्राइ हो जाती है गर्म पानी में नहाने से natural oils भी निकल जाते हैं जिसकी वज़ा से skin पटने भी लगती है शोदी की अनुसार हमारी त्वचा कुछ अच्छे बैक्टीरिया भी पैदा करती है जिनकी वज़ा से skin healthy रहती है रोजाना नहाने से अच्छे बैक्टीरिया भी शरीर से निकल जाते हैं जिसकी वज़े से आपके immune system पर बुरा प्रभाव बढ़ता है अगर आपको एपर्पोर्ट पसंद आए तो से like और शेक करें साथ ही अपने views उमें comment करके ज़रूर बताएं सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही latest और interesting news के लिए